Agrawal Homoeo Clinic से मैं डॉक्टर पंकज अग्रवाल, सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत है। जेब पे कितना भारी। मैं कहना चाहता हूँ कि होम्योपैथिक इलाज जेब पे बहुत बहुत हल्का है। आपके मानसिक दशा के लिए बहुत फायदेमंद है, आपकी शारीरिक स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद है। होम्योपैथिक इलाज से जब तक आप अपनी बीमारी की किसी भी तरह की भयावह स्टेज तक पहुँच सकते हैं, उससे पहले ही आप वापस रिस्टोर हो जाते हैं, रिकवर हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। तो आपको ना तो ज्यादा दिन बीमार रहना पड़ता है, ना ही आपको बहुत सारी कॉस्ट लगती है। अगर आज हम सिर्फ कोविड की बात करें, लाखों रुपए का नहीं पता, उसके बाद परिवार के दूसरे लोग आपको असिस्ट करने में लग रहे हैं, उनके वो एक्सपोज हैं उससे, और उससे जब वो एक्सपोज है तो उनको भी बीमार होने का खतरा है और उनकी केयर कौन करेगा। और इतना सब कुछ करने के बाद जो पेशेंट अस्पताल पहुँच गया, वो हर समय मन में डर है वापस आएगा कि नहीं आएगा। कितने केसेस जो मैं देख रहा हूं उसमें लोग को मैं कहता हूं देखो ऑक्सीजन लेवल थोड़ा कम आ गया तो यहाँ सोचना चाहिए, बाद में दिक्कत होती है, थोड़ा हॉस्पिटल वगैरह देख लो। नहीं डॉक्टर साहब हम हॉस्पिटल नहीं जाएंगे। मैंने कहा ऐसा क्यों कहते हैं आप? कहते हैं कि नहीं हम तो ये देख रहे हैं कि जो अस्पताल जा रहा है ना वो तो वापस ही नहीं आ रहा है। ऐसा एक खौफ बैठ गया है, लाखों रुपया का खर्चा है, लाखों रुपए का। और जब आप homeopathy की बात करते हैं तो कुछ हजार का भी खर्चा नहीं है, कुछ सौ का खर्चा है। कुछ सौ का खर्चा इसलिए होगा कि होम्योपैथिक डॉक्टर अपना बड़ा समय लगाता है केस के ऊपर। मैं अपने जितने कोविड के केस देख रहा हूं, मेरा फॉर्मूला है कि मैं अपने पेशेंट को एक मिनट के लिए भी अपने से एक कॉल अवे फील कराता हूं, और वो मेरे को जिस समय, चाहे रात है चाहे दिन है, जिस समय पे भी है, वो मेरे को कॉल कर सकता है और मेरे से बात कर सकता है। आज एक बड़ी जरूरी बात है जो मैंने देखी है मेरे पेशेंट्स के साथ, कि अगर मैं अपने पेशेंट के साथ एक कॉल दूरी पे हूं, वो मेरे से तुरंत बात करता है, डॉक्टर साहब मेरा पल्स रेट बढ़ गया, अच्छा ये बताओ ये बताओ, उसको समझा दिया, ये ठीक हो रहा है आपका, अच्छा डॉक्टर साहब मेरे को ठीक लग रहा है, मैं ठीक हो रहा हूं, आपको कॉन्फिडेंस है, अच्छा बिल्कुल ठीक हो रहे हो तुम, कोई टेंशन की बात नहीं है। और फिर उसके बाद वो बड़ा रिलैक्स हो जाता है।
तो मेरा ये एक तरीका रहा इलाज के लिए कि मैं दवा तो दे रहा हूँ, लेकिन मैं अपने पेशेंट से लगातार दिन में तीन से पाँच बार कंसल्ट कर रहा हूँ, उसको समझा रहा हूँ, उसको बता रहा हूँ कि तुम पहले से अच्छे हो, और अगर मान लीजिए कि किसी केस में कोई कमी आ रही है, उसको दूसरी दवा चेंज होने की जरूरत है, तो मैं उसको दवा भेजता हूँ। दवा का भी मैंने ऐसा तरीका करा है, दिल्ली एनसीआर में मेरी दवा जितना समय उस जगह पहुँचने में लगेगा मेरे यहाँ से, मैं दिल्ली में, ईस्ट दिल्ली में प्रीत विहार के नजदीक हूँ, और यहाँ से किसी को गुड़गांव दवा चाहिए तो रात के 11 बजे भी मैंने दवा भेजी है, दो घंटे में उसको वहाँ दवा मिल गई है। तो मेरा बताना यह है कि मैंने लॉजिस्टिक्स का बहुत अच्छा अरेंजमेंट किया हुआ है। मेरा पेशेंट मेरे से एक कॉल अवे है और मेरी उसके हिसाब से कुछ सौ की कॉस्ट है, बहुत ज्यादा कॉस्ट नहीं है, जो कि आपको ठीक भी करती है, मन को भी शांत रखती है, परिवार के दूसरे लोगों को भी अच्छा रखती है। तो ये बहुत आसान है, बहुत अच्छा है। अगर आप मेरे पास पहले पाँच दिन में आ जाते हैं तो जितने का सीटी स्कैन हो रहा है, मान लीजिए कि आज कहीं पे भी जाएँ तो छह साढ़े छह हजार रुपए का सीटी स्कैन हो रहा है चेस्ट का, इससे कम तो कहीं हो नहीं रहा है। कोई बहुत जान पहचान का मिल गया तो चार हजार कर देगा, चलो हम कहते हैं लोएस्ट पकड़ो चार हजार। तो ये चार हजार से तो क्या मेरा इलाज तो कितना ढाई से तीन हजार रुपए में हो जा रहा है, बात खत्म हो गई। तो आपके लिए तो कुल मिला के आधी कॉस्ट है, आधी कॉस्ट। अब आप सोचिए, में ना एक एग्जांपल याद आया, मेरे father doctor M L Agarwal बात मेरे को बताया करते थे जब मैंने उनको ज्वाइन किया था क्लिनिक में करीबन बत्तीस साल पहले। तो अक्सर लोग ये सवाल उनसे भी पूछा करते थे। तो आ, कहते कि एक कोई शिप ओनर था, उसका जहाज था पानी का, और उसमें कुछ खराबी हो गई मशीन में, जो भी उसका इंजन होता है। तो उन्होंने किसी मैकेनिक को बुलाया, बहुत मैकेनिक आए, बात समझ नहीं पाए और वो चले गए वापस। फिर एक मैकेनिक आया और उसने देखा, समझा और उसने कहा ऐसा है कि मैं ना इसको ठीक कर दूँगा, पक्की बात है ये, लेकिन सौ डॉलर रुपए लगेंगे आपके। तो उसने कहा ठीक है डन, ठीक कर दो। अब उसने देख समझ के किसी एक पर्टिकुलर जगह पे अपनी हथौड़ी लेके एक हथौड़ा मारा और उसका इंजन चालू हो गया, वो जहाज उसका ठीक हो गया। तो जहाज का ऑनर कहता है एक हथौड़ी मारने के तुम सौ डॉलर मांग रहे हो, उन मेरे को बिल बना के दो अपना। तो उस व्यक्ति ने अपना बिल बना के, उस मैकेनिक ने अपना बिल बना के दिया कि एक डॉलर तो हथौड़ी मारने के और निन्यानवे डॉलर इस बात के कि हथौड़ी कहाँ मारनी है। तो ये बात को आप समझो, homeopathy में चार हजार दवाइयाँ होती हैं। कोविड के लिए मैं देख रहा हूँ कम से कम सौ दवाइयों का एक ब्लॉक है जिसमें से कोई एक दवा आएगी। कौन सी दवा लेंगे, एक तो वो चुनना है। टाइम कम है, मेरे को पूरी मास्टरी करनी पड़ेगी, मैं हिट एंड ट्रायल नहीं कर सकता, मुझे पक्के से ढूंढना पड़ेगा कि मैं आपको कौन सी दवा दूँ। वो दवा का निश्चित रूप से सिलेक्शन करना। दूसरी बात, वो दवा मुझे कितनी पावर में आपको खिलानी है।
और वो दवा की पावर का कितना क्वांटम, कितनी क्वांटिटी एक ड्रॉप लानी है कि एक ड्रॉप का पांच या एक हजारवां हिस्सा खिलाना है, और उसको फिर कितनी बार मैंने रिपीट करना है, एक घंटे में करना है कि आधे घंटे में करना है कि तीन घंटे में करना है, और फिर सुबह से शाम बारह घंटे में क्या तब्दीली आ गई है उसके मुताबिक मेरे को फिर अपने डोजेस के अंदर क्या चेंजेस करने हैं, और अगर सिम्टम्स में चेंज आ गया है तो मुझे दवाई में क्या चेंज करना है। इतना सारा काम है, इतनी ज़िम्मेदारी लेनी पड़ती है, और ये ज़िम्मेदारी छोटी ज़िम्मेदारी नहीं है। तो इस ज़िम्मेदारी के लिए अगर आप डॉक्टर को उसकी एक्सपर्टाइज का अगर फीस नहीं देंगे तो आपको किसी की जो एक्सपर्टाइज है उसका ऑनर करना नहीं आता। ऐसा नहीं होना चाहिए, हम ऐसे कल्चर के लोग नहीं है। देखिए, मेरा जो भी तीस बत्तीस साल का अपना एक एक्सपीरियंस है, वोल्टेयर एक बहुत अच्छे फिलोसफर हुए। वो कहते थे कि it is the nature which heals, जो कुदरत है ना सिर्फ वही हीलिंग करती है, बाकी जो भी दवाइयाँ हैं ये हैं वो हैं ये सब मजाक है, लेकिन हीलिंग तो नेचर करती है। तो ऐसी दवा चाहिए जो ये नेचर हीलिंग करती है ना, इस हीलिंग के प्रोसेस को असिस्ट कर सके। तो जो होम्योपैथिक डॉक्टर करता है, होम्योपैथिक डॉक्टर क्या है, वो इस नेचर का सर्वेंट है, वो इस नेचर को जो कि हीलिंग करेगा उसको असिस्ट करता है अपनी दवाइयों से। ये दवाइयाँ उस हीलिंग के नेचुरल प्रोसेस को किसी तरीके से अनहिंडर्ड तरीके से, किसी तरह से भी डिस्टर्ब होने से बचाती हैं और उसको कैसे फास्टन कर सकती हैं उसके लिए मदद करती हैं। दूसरी बात कि नेचर में ना थोड़ा सा ऐसा होता है कि नेचर, हमारा जो हीलिंग सिस्टम है वो डिसाइड नहीं कर पाता कि अगर किसी के नाक में कुछ सेंसेशन हो रहा है तो छींक लानी है, कितनी छींक लानी है वो डिसाइड नहीं कर सकता। वो सौ छींक ले आएगा, वो छींक ही अपने आप में एक बीमारी बन जाएगी। बॉडी में इंफेक्शन चला गया तो बुखार आना चाहिए, तो बुखार आने से वो इंफेक्शन जल जाएगा, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन नेचर बुखार तो लाता है, लेकिन कितना बुखार लाना है वो नहीं डिसाइड कर पाता। और बुखार ही अपने आप में एक बीमारी बन जाता है, जैसे कि आपकी बीमारी हो, बलगम हो गया छाती के अंदर, कंजेशन हो गया छाती के अंदर, तो कितना खांसी प्रोड्यूस कराना है, खांसी डिफेंसिव प्रोसेस है, लेकिन कितना खांसी प्रोड्यूस कराना है ये नेचर कितना डिसाइड नहीं कर पाता है। हीलिंग तो खांसी से होगा, लेकिन अगर हीलिंग की बजाय वो खांसी ही बीमारी बन जाती है, ये समस्या हो जाती है। होम्योपैथिक दवा क्या कर रही है, इस हीलिंग के प्रोसेस को असिस्ट कर रही है और वो डिसाइड कर देती है कि तीन चार पांच बाउट ऑफ कॉफ के बाद अंदर ऐसे मैकेनिज्म होते हैं, अंदर ऐसे सेल होते हैं हमारे लंग्स में, हमारे सभी ऑर्गन्स में, जो कि इस तरह की चीजों को खा जाते हैं। हमारी दवा बहुत जल्दी से उसको एक्टिवेट करा देती है और वो सब उसको खा जाते हैं और अंदर सब कुछ क्लियर हो जाता है। तो ये हीलिंग का प्रोसेस होता है। लेकिन हम दूसरी तरफ जाते हैं, अगर हम एलोपैथी में देखते हैं तो वो क्या करते हैं कि भाई इस हीलिंग के प्रोसेस के अंदर मदद नहीं करती उनकी दवा। खांसी ज़्यादा आ रही है, खांसी को कम कर दो जिससे कि खांसी अपने आप में तकलीफ़ ना बन जाए। एक हिस्से में सोचना तो बिल्कुल ठीक है, खांसी बहुत आएगी तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, लेकिन हीलिंग का प्रोसेस जो आपकी बॉडी का है बस वही है। अगर आपका अपना हीलिंग प्रोसेस खराब है तो आप ठीक नहीं हो सकते। ऐसी दवा नहीं है उनकी जो हीलिंग प्रोसेस को अपलिफ्ट करने में मदद करती हो। homeopathy की दवा ऐसी है जो सिर्फ़ और सिर्फ़ इस हीलिंग प्रोसेस को ही अपलिफ्ट करती है बहुत कैलकुलेटेड तरीके से। यह है बात। आ, मेरे लिहाज से गोल्डन डेज़ हैं। First five days are golden days. अगर इन गोल्डन डेज़ को आपने सही ढंग से homeopathy से जुड़ के, सही ढंग से homeopathy से जुड़ के मेरे कहने का मतलब है अपने होम्योपैथिक डॉक्टर को कंसल्ट करें जो आपकी सारी जानकारी लेके दवा देता हो। जानकारी लेने का तरीका क्या होता है कि जैसे पेशेंट के पर्टिकुलर्स हैं, आप देख पा रहे हैं, इसी तरीके से फिर इसके बाद में ये इस तरीके से पूरी जानकारी ली जाती है और इसके बाद में ये एक पेज पे खत्म नहीं होती बात, ये देखिए इस तरीके से पूरी जानकारी ली जाती है। आप समझ सकते हैं कि जब इस तरह से कोई दो पेज भरे जाएँगे तो ज़रूर पेशेंट कम से कम आधा घंटा 25 मिनट तो बैठा होगा ना डॉक्टर के साथ, और डॉक्टर ने भी बहुत से सवाल पूछे होंगे। एक सवाल पे पेशेंट को भी बैठ के जवाब देना पड़ा होगा। तो आप ये समझ लीजिए कि ये पहले पाँच दिन आपके लिए गोल्डन डेज़ हैं। अगर आप ये पहले पाँच दिन यूज़ कर लेंगे तो आप अपनी परिवार में, अपने जीवन में किसी तरह के कोई ऑर्डील से, कोई बहुत बड़ी जो आज हम बातें सुन रहे हैं अच्छी और बुरी सब तरह की, इससे आपका परिवार पूरी तरह से बच जाएगा। तो मेरा कहना यही है आपसे कि पहले पाँच दिन गोल्डन डेज़ हैं, ये पाँच दिन का इस्तेमाल करें। homeopathy पहली डोज से आपको फ़ायदा पहुंचाना शुरू करती है। कैसे पता लगेगा? पता सिर्फ़ एक ही तरीका है लगाने का कि आप homeopathy को किसी तरीके से एक बार ट्राई करके देखो। जब तक आप homeopathy को अपने ऊपर ट्राई करके नहीं देखोगे, आप दूसरों की बातों से कभी कन्विंस नहीं होगे और अपना ट्रायल नहीं करोगे तो कभी इसको ट्राई करके नहीं देख सकते हो। मैं जितने केसेस भी देख रहा हूँ, पहले पाँच दिन के अंदर अगर पेशेंट आ गया तो आने वाले तीन दिन के अंदर वो ठीक हो जाता है। डे वन आ गया तो डे फोर ठीक है, डे फाइव आ गया तो उसको डे एट के अंदर वो बिल्कुल ठीक है। ऑर्डिल खत्म हो गया, कुछ छोटा मोटा कुछ रह जाता है उसके साथ में, बहुत बार पेशेंट कुछ गलतियाँ कर देता है, वो सोचता है मैं ठीक हो गया, तो वो कुछ ना कुछ और ऐसा गलत खान पान रहन सहन कर देता है, तो उसके कारण कोई कॉम्प्लिकेशन आ जाती है छोटी मोटी, तो वो भी हैंडल हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरी दवा पहली डोज के साथ रिएक्शन देती है, पॉजिटिव रिएक्शन देती है, पेशेंट को खुद फीलिंग होनी शुरू हो जाती है, हाँ मेरे को दवा खा के बहुत अच्छा लग रहा है। तो आप मन में बिल्कुल मत लाइए कि आपको होम्योपैथिक दवा बहुत धीरे, बहुत देर में काम करेगी। अभी धीरे-धीरे मैं देखूँगा कि मेरे पास जो भी मेरे पेशेंट्स के बहुत सारे इस तरह के टेस्टिमोनियल्स हैं, मैं कोशिश करूँगा कि वो आप लोगों तक पहुंचाऊं किसी तरीके से कि आप लोगों को उनकी बात सुन के भरोसा आ सके कि हाँ ये दवा खा के जल्दी फ़ायदा होता है। और मैं कहता हूँ सब छोड़ो, एक बार कोशिश तो करो, अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से मिल के अच्छे से कोशिश तो करो। व्हाट्सएप पे पाँच दवाई आती हैं, दुकान से खरीद के ले आए, वो खा लिया, प्लीज़ ऐसा मत करो। ये बहुत ही स्पेशलाइज्ड साइंस है, इसमें बहुत सारी बातें जाननी पूछनी पड़ती हैं। डॉक्टर से मिले हमेशा। ये आप जीवन में सिद्धांत बनाए। कोरोना अगर हमको कोई अच्छी बात सिखा रहा है तो वो हमें एक बात सिखा रहा है, सेल्फ मेडिकेशन, किसी भी तरीके का सेल्फ मेडिकेशन नहीं करें, सेल्फ टेस्टिंग नहीं करें। हम बीमार होते हैं, हमको डॉक्टर को मिलना ही चाहिए, उसकी ज़िम्मेदारी लेने की फ़ीस देनी चाहिए और उसके बाद निश्चित रूप से अपने को इलाज के अंदर जाना चाहिए और डॉक्टर से बात करना चाहिए। एक बात बताता हूँ बहुत अच्छी, आप जब ठीक होते हैं तो आप अपने किसी भी बॉडी के हिस्से के बारे में कॉन्शियस नहीं होते हैं। जैसे ही आप अपने सांस के विषय में आपको लगे मैं सांस ले रहा हूं, मुझे कुछ भारीपन लग रहा है, आपको ऐसा लगे कि मेरे को मेरे दिल की धड़कन सुनाई दे रही है, आपको ये पता लगे कि मेरे नाक में कुछ है, मतलब आप किसी भी रूप में अपने शरीर के किसी भी हिस्से के विषय में कॉन्शियस हो गए तो समझ जाइए कि कुछ आपके साथ आपके स्वास्थ्य से संबंधित कुछ गिरावट, कुछ परेशानी आ रही है। ये सबसे शुरुआती लक्षण होते हैं। आपको मन अच्छा नहीं लग रहा है। हम जब ठीक होते हैं ना तो हम बिल्कुल अपने शरीर, मन और दिमाग इसके लिए बिल्कुल कॉन्शियस नहीं होते। जैसे ही हम इसके विषय में कॉन्शियस हो जाते हैं, समझ लीजिए हमारी हेल्थ पे कोई अटैक हो गया है, and this is the right time to consult homeopathy doctor. क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ इतने बारीक सिम्टम के लिए भी दवा होती है जिसमें कि और जगह नहीं होती है। इग्नोरेंट ना बने, डॉक्टर को मिले, होम्योपैथिक डॉक्टर से मिले। आपके जो भी इससे संबंधित सवाल हों, आप बहुत फ्री माइंड के साथ यहाँ पर लिखें, मैं आपके सभी तरह के सवालों का बहुत अच्छे ढंग से अपने तरफ से जवाब देना चाहूँगा है। और आपको सबको ये निश्चित रूप से कहना चाहूँगा कि होम्योपैथिक इलाज आज का सबसे सेफ, सबसे सस्ता और सबसे पक्का इलाज है। नमस्कार।